दोस्तों, मेरे बहुत से व्यूअर्स के मेरे पास कॉल और मैसेज भी आते हैं और वो पूछते हैं कि सर HIV के मेन लक्षण क्या-क्या होते हैं, क्योंकि यूट्यूब पे वो पहले ही बहुत से वीडियोस देख के कंफ्यूज हो चुके होते हैं, क्योंकि हर वीडियो के अंदर अलग लक्षण बताते हैं, कोई कुछ कोई कुछ कोई कुछ। तो मैं आज के वीडियो में आपको ऐसे 10 Symptoms बताने वाला हूं HIV के अंदर, जो कि HIV पेशेंट के अंदर ही आते हैं। ठीक है, अगर आपको HIV हो गया है तो ये लक्षण आपके अंदर देखने को मिलेंगे जरूर से जरूर। तो जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं वैद्य मनीष शर्मा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आयुर्वेदा किंगडम। दोस्तों, वैसे Symptoms के ऊपर मैंने काफी वीडियोस भी बनाए हैं, पहले HIV के ऊपर काफी वीडियोस बनाए हैं, पर यह वीडियो उन लोगों के लिए है जो अभी शुरुआती स्टेज में है, या फिर जिनको अभी तक कंफ्यूजन है कि उनको HIV तो नहीं हो गया है, या फिर उनको ये कंफ्यूजन है कि हाँ यार हमें जांच करवानी चाहिए नहीं करवानी चाहिए अभी, क्योंकि उन्हें कंफर्म ही नहीं है कि उनको HIV है कि नहीं है। ठीक है, तो उसी लाइन में पहला जो सिम्टम्स आता है वो होता है फीवर। जी हाँ दोस्तों, ये एक कॉमन सिम्टम है, हर HIV पेशेंट में फीवर आता ही आता है। ठीक है, इसका जो कारण होता है कि जो शुरुआती स्टेज होती है, जिसको एक्यूट स्टेज भी कहते हैं, यहाँ पे क्या होता है ना कि जब बॉडी के अंदर वायरस जाता है तो हमारी बॉडी नेचुरली उस वायरस के प्रति जो हमारा प्रतिरक्षा तंत्र है वो उससे लड़ता है। ठीक है, तो अब जब लड़ेगा, कोई भी हमारी बॉडी के अंदर फॉरेन पार्टिकल जाता है या कोई वायरस या बैक्टीरिया जाता है, तो हमारा इम्यून सिस्टम उस पर अटैक करता है। ठीक है, तो उसके रिफ्लेक्शन की वजह से हमें फीवर आता है। ठीक है, तो अगर आपको बार बार फीवर आ रहा है तो सावधान हो जाइए, ये एक HIV के Symptoms में आता है। बस एक चीज का ध्यान रखिएगा दोस्तों, मैं जितने भी Symptoms बता रहा हूँ, जरूरी नहीं है कि ये सब Symptoms आने के बाद भी आपको HIV हो, एक नॉर्मल फ्लू में या किसी और वजह से भी आपको हो सकते हैं। तो कंफर्मेशन सिर्फ और सिर्फ रिपोर्ट्स है, ये सिर्फ Symptoms हैं। ठीक है, फिर दूसरा जो सिम्टम है वो है अगर आपको गले में या मुंह के अंदर छाले हो रखे हैं, ठीक है, तो ये एक HIV का सिम्टम है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे डाइजेस्टिव सिस्टम खराब हो जाता है, इसलिए ये प्रॉब्लम आती है। फिर जो तीसरा सिम्टम है वो होता है गले में लिम्फ नोड होना, यानी कि अगर आप कुछ भी खा रहे हो या निगल रहे हो तो आपको गले में पेन होता है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो सावधान हो जाइए, ये भी एक HIV का सिम्टम है। फिर चौथे नंबर पे आता है बिना किसी कारण के आपका वजन घट रहा है लगातार। ठीक है, अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है, क्योंकि सीधी सी बात है इम्यून सिस्टम कमजोर हो रहा है, ठीक है, आप जो भी खा रहे हो आपकी बॉडी को नहीं लग रहा है, इसकी वजह से आपका जो वजन है वो तेजी से गिरता है। ठीक है, तो ये भी एक HIV का सिम्टम है। फिर पांचवें नंबर पे आता है दोस्तों, आपकी जो जीभ है वो अगर व्हाइट कोटिंग हो जाती है जीभ के ऊपर, आप जब भी देखो आपकी जीभ पे व्हाइट कोटिंग रहती है, ठीक है, या फिर खासकर सुबह सुबह, वैसे बहुत से लोगों को होती है सुबह सुबह, ऐसे कोई बड़ी बात नहीं है, पर HIV पेशेंट्स में अलग से रहता है कि हाँ आप उनकी जीभ पे व्हाइट कोटिंग रहती है ज्यादातर। ठीक है, तो ये एक HIV का सिम्टम है दोस्तों।
ठीक है। फिर छठे नंबर पे आता है दोस्तों कि अगर आपको बार बार बीमारियां हो, बीमार पड़ जाते हो, खांसी जुकाम बुखार वगैरह हो रहा है, तो ये एक HIV का सिम्टम है। जैसे कि मैंने बताया आपको कि इम्यून सिस्टम शरीर जो उस वायरस से लड़ रहा है, क्योंकि शुरुआती स्टेज में तो लड़ेगा, ठीक है। फिर सातवें नंबर पे आता है दोस्तों कि आपको बिना किसी कारण, कुछ भी काम नहीं किया आपने, ठीक है, फिर भी आपको थकान महसूस हो रही है, बिल्कुल कुछ करने का मन नहीं कर रहा है, आलस आ रहे हैं, ठीक है। गर्मी में सबके साथ होता है ऐसा, पर HIV पेशेंट में भी ये ऐसा होता है, ठीक है। फिर आठवें नंबर पे आता है दोस्तों कि अगर आपका जो मसल्स पेन, बिना किसी कारण के आपको मसल्स पेन हो रहा है, शरीर में दर्द हो रहा है जगह जगह पे, तो ये भी एक HIV का सिम्टम है। फिर नौवें नंबर पे आता है दोस्तों कि अगर आपको पसीने आ रहे हैं नाइट के अंदर, ठीक है, नाइट स्वेटिंग भी जिसको कहते हैं, रात में सोते वक्त आपको पसीने आते हैं या फिर आपके तलुओं के अंदर बार बार पसीने आते हैं, ठीक है, अब बिना किसी कारण के पसीने आ रहे हैं, गर्मी भी नहीं है इतनी फिर भी आपको पसीने आ जाते हैं, तो ये भी एक HIV का Symptoms के अंदर काउंट होता है दोस्तों, ठीक है। फिर नेक्स्ट नंबर पे आता है दोस्तों, बार बार आपको डायरिया होता है, जिसको दस्त लगना भी कहते हैं, तो ये भी एक HIV का सिम्टम है। जैसे कि मैंने पहले बताया, इम्यून सिस्टम अटैक कर रहा है, साथ ही डाइजेस्टिव सिस्टम खराब हो रहा है, तो उसकी वजह से आपको बार बार जो आपका डायरिया की प्रॉब्लम आती है या पतले दस्त लगते हैं, ठीक है, तो ये भी एक HIV का Symptoms है, ठीक है। अब बात यह है कि ये HIV के मेन सिम्टम है जो शुरुआती स्टेज में आते हैं आपको, ठीक है, और बाकी अगर जैसे जैसे स्टेज बढ़ती जाती है, सी डी फोर डाउन होगा, ठीक है, वायरल लोड बढ़ेगा, तो उसकी वजह से आपको Symptoms भी बढ़ते जाते हैं, अलग अलग टाइप की प्रॉब्लम्स आती है, टीबी है, न्यूमोनिया है, या फिर पेट में दर्द, पेट में दर्द भी एक सिम्टम है इसका काफी, ठीक है। तो ऐसे काफी टाइप के यहाँ पे Symptoms आते हैं, पर वो आगे की स्टेज पे आते हैं। शुरुआती स्टेज में बेसिकली ये मेन Symptoms आते हैं। तो जहां तक मुझे लगता है आपका ये कंफ्यूजन मैंने क्लियर कर दिया है कि भाई HIV के बेसिक Symptoms क्या हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज मेक श्योर लाइक और सब्सक्राइब किए बिना कहीं नहीं जाएं। और ट्रीटमेंट से रिलेटेड कोई भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो नंबर आपको मेरा डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा और स्क्रीन के ऊपर भी चल रहा है। मैं मिलता हूं ऐसी किसी इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।